हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो आज की वीडियो है जो बच्चे सेमेस्टर थ्री में आ चुके हैं। बहुत कंफ्यूजन है सर सेमेस्टर थ्री में ना। तो सेमेस्टर थ्री में मैं एक बात करने वाला हूं प्रोग्राम के लिए और एक सेमेस्टर थ्री में मैं बात करने वाला हूं ऑनर्स के लिए। कुछ बच्चों का कहना है सर अभी हमें सिलेबस अलॉट नहीं हुआ है du से, अभी हमें पता ही नहीं चला है कि हमारे क्या सब्जेक्ट्स होंगे, हम कंफ्यूज हैं इस बात को लेके, है ना, कि अभी हमें पता ही नहीं चला कि क्या सब्जेक्ट है क्या सिलेबस है, इस बात को लेके बहुत कंफ्यूज हैं। तो मैं कह दूं du ने वैसे ऑफिशियल साइट पे डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स पे जाओगे ना आप du के साइट पे, तो वहां अवेलेबल मिलता है, du के साइट पे या sol के साइट पे नहीं मिलेगा। अब आपके सब्जेक्ट्स को दो टुकड़ों में बांट दिया गया, ध्यान से दीजिएगा दोनों बच्चे, ठीक है। एक होता है कोर सब्जेक्ट, ठीक है, और एक होता है आपका इलेक्टिव, जेनरिक, अलग-अलग सब्जेक्ट जिसको मैं ऑप्शनल बोल देता हूं, ठीक है। और ऑप्शनल वाले सब्जेक्ट्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें ढेर सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, उसमें चूज करेंगे। इस सब्जेक्ट्स के ऊपर मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहता क्योंकि वो du वाले देते हैं। रेगुलर कॉलेज में हर कॉलेज का अपना अलग-अलग ट्रेंड होता है, sol का अपना ट्रेंड होता है, नॉन कॉलेज का अपना ट्रेंड होता है, तो इस सब्जेक्ट को नहीं। लेकिन कोर ना, चाहे रेगुलर हो, चाहे एनसी वेब हो, चाहे sol, वही होगा। तो कोर अगर मैं प्रोग्राम की बात करूं तो पहला सब्जेक्ट है आपका financial management, that is FM. दूसरा सब्जेक्ट है आपका बिजनेस स्टैट्स। बिजनेस स्टैट्स बहुत बच्चे परेशान हो रहे थे इसलिए मैंने वीडियो बना दिया एक छोटा सा। और तीसरा सब्जेक्ट है आपका मार्केटिंग का, तीसरा सब्जेक्ट है मार्केटिंग। तो प्रोग्राम वाले बच्चे समझ लो, चाहे आप रेगुलर रेगुलर में हो, चाहे sol में हो, चाहे आप एनसी वेब में हो, कोई भी स्टूडेंट है तो उनका ये तीन पेपर तो कंफर्म है ही है। तो इन तीनों सब्जेक्ट की आप अभी से स्टडी स्टार्ट कर सकते हो। बाकी जो ऑप्शनल वाले सब्जेक्ट्स हैं उन सब्जेक्ट्स के स्टडी स्टार्ट करने में आपको टाइम लगेगा। टाइम लगने का मतलब जब आपको पता चलेगा तब आप करिएगा। और मैक्सिमम पार्ट ये वाला थ्योरेटिकल होता है, इसके अंदर से financial management fully practical subject है, इसमें थ्योरी है। थ्योरी तो सर इलेवेंथ के अकाउंट्स में भी था, लेकिन था ना प्रैक्टिकल, तो सेम मान के चलिए आप, बट अलग है। इलेवन ट्वेल्थ अकाउंट से बिल्कुल अलग है सर। इसके अंदर क्या पढ़ेंगे, इसमें स्ट्रेटेजी है, इसमें शेयर से रिलेटेड ज्यादा काम है कि एक शेयर होल्डर को हम कैसे बेनिफिट पहुंचाएं, उससे ज्यादा रिलेटेड कुछ पार्ट्स होते हैं। जितना हमारा सिलेबस में पोर्टफोलियो वगैरह नहीं है हमारे सिलेबस का पार्ट, लेकिन जितना भी है वो हमारा स्ट्रेटेजी, हम किसी एसेट्स को खरीदे ना खरीदे उससे रिलेटेड हमें कुछ वहां पे रूल अप्लाई करने पड़ते हैं, कुछ हमें मैथमेटिकल फॉर्मेट में कुछ करना पड़ता है तो पता चलता है।
बिजनेस स्टैट्स जो आपने ग्यारहवीं क्लास में स्टैट्स पढ़ा था उसके एडवांस है इसके अंदर। मार्केटिंग थ्योरी का सब्जेक्ट है और हमारी कोशिश चल रही है कि मार्केटिंग भी, जैसे हमने कंपनी लॉ कवर किया था, शायद मार्केटिंग भी मैं आपके लिए करवा पाऊँ जल्दी जल्दी, तो शायद आपको बहुत बेनिफिट मिल जाएगा। अब आगे आते हैं सर, आगे ऑनर्स के अंदर। अगेन ऑनर्स के अंदर भी क्या होगा सर, एक कोर होगा और एक क्या सब्जेक्ट होगा आपका, एक ऑप्शनल कर देते हैं, ठीक है। ये प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए था, जिनका प्रोग्राम था उनका क्लियर हो गया। कोर के अंदर अगेन पहला सब्जेक्ट जो इसके अंदर है, इसके अंदर भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट। दूसरा सब्जेक्ट इसके अंदर है वो है हमारा मैथ्स है, यहाँ पे बिजनेस मैथ्स है। और तीसरा सब्जेक्ट जो हमारा यहाँ पे है वो है हमारा मार्केटिंग। वो कौन सा है सर हमारा मार्केटिंग। तो देखिए यहाँ पे सिर्फ कोर में एफ प्रोग्राम और ऑनर्स में सिर्फ स्टैट्स और मैथ्स का फर्क है, बाकी सेम है। ये सब्जेक्ट्स की आप अभी से पढ़ाई कर सकते हैं। जिन बच्चों की मैथ्स बहुत वीक है, जैसे कि कुछ बच्चे ऐसे भी थे जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास के अंदर मैथमेटिक्स नहीं पढ़ा था लेकिन ऑनर्स लिया है, ऑनर्स लेने के बाद वो मैथ्स पढ़ रहे हैं लेकिन उनको दिक्कत हो सकती है, वो तो अभी से तैयारी कर लें। एफएम की भी अभी से तैयारी कर लें। मैंने क्या करा हुआ है, आपका टेन ईयर जो मार्केट में है वो दस दिनों में आ जाएगा। बुक का भी नाम बता देता हूं मैं, किसका क्या बुक चाहिए। इसके लिए आपका आरपी रस्तोगी मार्केट में अभी आया नहीं है, जैसे आएगा मैं अनाउंस कर दूंगा। मैथ्स के लिए आपका ठुकराल आता है, आपका जेके ठुकराल होता है। और मार्केटिंग के लिए अभी स्पेसिफिक मैंने कोई आर एन डी नहीं किया जो आपके लिए बढ़िया बुक है। बुक तो बहुत सारी होती है मार्केटिंग के लिए, लेकिन मुझे जो बेस्ट लगेगा मैं उसकी बात करूंगा, ठीक है ना। यहाँ पे एफएम के लिए भी आपके अगेन आरपी रस्तोगी, स्टेट्स के लिए भी आपका जेके ठुकराल ही होता है आपका, और ये इनके लिए बुक है। सर अभी जो हमने ये सारी चीजें बताई, होपफुली आपको क्लियर हुआ होगा कि आप इनको पढ़ना अभी से स्टार्ट कर दें। आपने फेस किया सेमेस्टर टू में बहुत दिक्कत हुई बच्चों को, लास्ट मोमेंट पे बोल रहे थे कि सर हम कैसे पढ़े नहीं पढ़े, तो वो प्रॉब्लम मत आने दीजिएगा, अभी से आप स्टार्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक, अगर कोई भी जानकारी चाहिए मैंने दे रखा है। हमने कोर्सेज भी लॉन्च करे हुए हैं, मैं यूट्यूब पे भी वीडियो डालूंगा, ऐसा नहीं बोल रहा नहीं डालूंगा। मैं अगर बोलूँ ना कि सर आ, मैं आपके कोर्स लॉन्च हो गए सारी चीज़ें, तो कई बार बच्चे मन के अंदर एक बात रखते हैं कि सर अब कोर्स लॉन्च करने के लिए हमारे लिए जानकारी नहीं है, तो मैं कहता हूँ मैं सर बच्चे दोनों ही हमारे स्टूडेंट है, यूट्यूब पे भी वीडियो डलेगा। फ़र्क इतना रहने वाला है कि यूट्यूब पे लाइव क्लास नहीं हो सकती क्योंकि दो जगह लाइव जाना पॉसिबल नहीं है। दूसरी बात, यूट्यूब पे डाउट सॉल्विंग नहीं होता। तीसरी बात, पास्ट ईयर के क्वेश्चंस पेपर वगैरह सॉल्व नहीं होते। ये तीन चार चीज़ें हैं जो कि हम एप्लीकेशन पे देते हैं। और दूसरी चीज़, जो बच्चा एप्लीकेशन पे होता है उसका मेन चीज़ एफएम का टेन ईयर, टेन ईयर जो है ना वो अभी से सॉल्व करके डाल दिया हमने, सॉल्व हो गया पूरा, वो मिल जाएगा इकट्ठा ही। दूसरा, आपको बिजनेस मैथ्स का भी पूरा सॉल्व मिलेगा, स्टैट्स का भी नहीं मिल पाएगा बिजनेस मैथ्स का। यानी जो बच्चे आते हैं जिनके इंटरनल स्टार्ट हो जाते हैं तो वो अच्छे खासे परेशान होते हैं रेगुलर कॉलेज के, और इंटरनल तो अब सर sol के हैं वो भी परेशान हो जाते हैं। तो उनके अकॉर्डिंग हमने पहले ही एक पूरा सिलेबस डिजाइन करके accordingly to past year questions को एक डाल दिया है पहले से फोल्डर में।
उसके बाद हमने क्या करा है, लाइव क्लासेस स्टार्ट होगी। तो लाइव क्लासेस में हम बुक्स कराएंगे नॉर्मली, और जिन बच्चों का इंटरनल है पहले से वो वीडियो उनको मिल जाएगा। तो ये कुछ फीचर्स हैं। प्राइस की बात करें तो सर प्राइस बहुत नॉमिनल सा रखा हुआ है, 600 भी से भी कम प्राइस है, जो कि एक नॉमिनल सा प्राइस, ये पूरे 6 महीने की फीस है। तो ये है। बाकी मैं अगेन कह रहा हूँ सर, जो अफोर्डेबल अफोर्ड कर सकते हैं, जिनको लगता है सर हमें ये सारी चीज़ें लेनी चाहिए, वो आप ले सकते हैं। जिन बच्चों को लगता है कि ये सारी चीज़ें हमारे लिए बेनिफिट है, हम तो यूट्यूब से ही पढ़ के अच्छे नंबर ला सकते हैं, तो मोस्ट वेलकम सर यूट्यूब पे, आप यूट्यूब पे पढ़िए और यूट्यूब पे आप पूरे अच्छे से तैयारी कर सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। बस असाइनमेंट वगैरह जिन कॉलेज वालों को तो उनकी थोड़ी सी दिक्कत होती है, लेकिन बच्चे फिर भी यूट्यूब पे करने वाले कर लेते हैं। होपफुली आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी हो और ये इन्फॉर्मेशन काफ़ी बच्चे काफ़ी टाइम से वेट कर रहे थे। तो मिलते हैं हम ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के अंदर। नेक्स्ट वीडियो में अलग कंटेंट क्या-क्या है और कौन से बुक्स किसके लिए लेना चाहिए, उस बुक्स के इमेज के साथ मैं आऊँगा, क्योंकि मार्केट के अंदर बहुत सारी बुक पुरानी ले लेते हैं बच्चे, तो मैं नई बुक के इमेज के साथ आऊँगा। तो hopefully thank you so much again. आपको अगर वीडियो से वैल्यू मिलता है ना, तो आप अपने दोस्तों को भी शेयर करिए। अब शेयर नहीं कर सकते तो लाइक सब्सक्राइब तो कर ही सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, उससे क्या होता है हमारी थोड़ी रीच बढ़ जाती है, तो हम ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर पाएंगे। तो और ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प जितनी कर पाएंगे आपका बेनिफिट मिलेगा, आपके बेनिफिट होगा, तो हमारे लिए कहीं ना कहीं एक मोटिवेशन की वजह मिलेगा। Thank you.